जिन लोगों ने अपने जीवन को संकट में डाल करके दूसरे की जिन्दकी को बिचाने के लिए काम किया है कब से कम वहां तो दया करो पाप लगेगा पाप लोगों ने पिछले छे महीने से उनको अभी तक सेलरी नहीं मिली है छे महीने से सेलरी नहीं मिली है वादा तो आप गारंटी तो आपकी यह है कि पांच लाग बेरोजगारों को रोजगार देंगे अधेक्स मोदे विशे यह है कि जो नियम स्तासित के अंतर के चर्चा का विशे लाने की आपशक्ता क्यों पड़ी हिमाचल परदेश में सोर्स में जो करमचारी लगे थे उनकी संख्यां लगबग लगबग जो है उनमें से लगबग 10,000 के करीब जो है ऐसे जिनको अज़ सडकों पर जो है वो उन छोड़ दिया गया है उनको निकाल दिया गया है 2000 करमचारी तो है एल्थ एल्थ डिपार्टमेंट के है और कम से कम उस सारी विशेय पर तो सोचना चाहिए जिन्होंने अपनी जिन्दगी को जोकी में डाल करके लोगों की जिन्दगी को बिचाने के लिए काम किया उस वक्त उस वक्त अध्यक्ष मोदे में ये भी कहना चाहरा हूँ कि परिवार के सदस्यों ने परिवार के सदस्यों अंदर जाकर के जो बिमार थे उनसे मिलने से मना कर दिया वो बच्चे थे जो जिन्ने उनको रोटी खिलाई पानी पिलाया दवाई घिलाई उनको और उसके बावजूद आप लोगों ने पिछले छे महीने से उनको अभी तक सेलरी नहीं मिली है छे महीने से सेलरी नहीं मिली है वादा तो अब गरंटी तो आपकी यह है कि पांच लाग बेरोजगारों को रोजगार देंगे इसलिए देख्ष बहुत है इसका महत्व है जिन लोगों ने अपने जीवन को संकट में डाल करके दूसरे की जिन्दगी को बिचाने के लिए काम किया है कम से कम वहां तो दया करो पाप लगेगा पाप लोगों को पाप इसलिए लगेगा यह पुन्य का काम कि परिवार के साथ निए उस वक्त यह पॉइंट है जाद दी जाए कि जो और सोर्स में लगे हुए कर्म चाहिए हम मानते हैं कि आप आर्थ की तंग आर्थिकी की दृष्टी से कटनाई में गुजर रहे हैं वो तो हम भी गुजरे हैं ऐसे नहीं है कि आप सब वह पूरव में सरकार जो है सारा क्लियर करके गई ती कोई पैसा देने को नहीं था तैंक यू तैंक तैंक इसलिए मैं आप सब उनकी नौकरी का विशय है उनके काम का विशय है उनकी सैलरी का विशय है उनके परिवार का विशय है इसलिए ये अभी लंग चर्चा की जाद है